आज के लेक्चर में हम Linux की कंप्लीट समरी देखेंगे कि हमने कंप्लीट पढ़ा कितना है, ठीक है। तो इसमें पूरा डिटेल समझ लेंगे कि एक बिगनर्स कैसे कितना Linux पढ़ना चाहिए और क्या-क्या होता है इसमें। तो हम स्टार्ट करेंगे History से। तो History जो स्टार्ट होती है, इसकी History यूनिक्स से स्टार्ट होती है। तो सबसे पहले 1976 में यूनिक्स आया, जो बी वी लैब में बनाया गया था। और इसके बाद फिर Berkeley university, university of Berkeley ने B S D, net B S D and free B S D बनाया, जिसे हम नेट मतलब बर्कली सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कहते हैं इसे। उसके बाद फिर क्या हुआ कि कुछ लोगों ने फ्री सॉफ्टवेयर फाउंडेशन की स्थापना की। फ्री सॉफ्टवेयर फाउंडेशन में ये कहा गया कि जो सॉफ्टवेयर्स हैं उसे रिचर्ड जी को जाता है इसका श्रेय। इन्होंने कहा कि जो भी सॉफ्टवेयर्स हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट होने चाहिए कुछ लोगों मतलब स्टूडेंट के लिए, ताकि स्टूडेंट्स उन्हें आसानी से अफोर्ड कर सकें और लर्नर, लर्निंग या एजुकेशन पर्पज़ के लिए उन्होंने बनाया, ठीक है। तो एक्चुअल में जो Linux होता है वो कर्नल, कर्नल operating system से आया है। कर्नल operating system जो होता है उसमें free software foundation materials, free software foundation material मतलब कि जो भी एफ सी एफ एस द्वारा कमांड बनाई गई, कुछ operating system बनाया गया जो फ्री ऑफ कॉस्ट ही स्टूडेंट के लिए, उससे मिलके बना है, प्लस बी एस डी कंपोनेंट जो बर्कली यूनिवर्सिटी के द्वारा बर्कली सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट से कुछ कंपोनेंट थे, उन कंपोनेंट को मिक्स किया गया, specially free component, plus M I T X Windows software, M I T का एक्स विंडोज सॉफ्टवेयर था उसको मिक्स किया गया, तो इससे Linux बना है। तो Linux को एक जीनियस लीनस टॉरवाल्ड ने 1991 में बनाया था। उन्होंने सोचा कि क्यों ना इसको ऐसा किया जाए ताकि मतलब सभी लोग थोड़ा-थोड़ा इसमें इम्प्रूव कर सकें और इसको बेटर operating system बनाया गया as compare to paid operating system के। तो उसके बाद फिर क्या हुआ, इसके डिफरेंट डिफरेंट डेस्ट्रो या डेस्ट्री इसे डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं, मतलब कि किसी कंपनी अपना ए, कुछ सॉफ्टवेयर में कुछ चेंज कर दिया और अपना नाम उस पर डेस्ट्रो पे कर दिया। तो इससे, इससे इस तरह से बहुत सारे डेस्ट्रो इसके आए हुए हैं। जैसे प्रेजेंट में उबंटू है, फेडोरा है, डेबियन है या Linux मिंट है, इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट इसके डिस्ट्रीब्यूशन आए। उसके बाद थोड़ा ओवरव्यू देखते हैं कि Linux कितना इम्पोर्टेंट है। तो फर्स्ट इसमें देखते हैं कि फ्री ऑफ कॉस्ट है या ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर कह सकते हैं कि इसमें कोई भी मॉडिफाई कर सकता है और अपने नाम उसको कॉपीराइट करा सकता है, जो भी डेस्ट्रो उसने बनाया है उसमें चेंज किया। बाकी बेसिक जो कंपोनेंट रहेंगे वो सेम रहेंगे, बाकी कुछ चेंज यदि कोई मॉडिफाई करता है, कुछ डिवाइस का ड्राइवर भी बनाता है तो वो भी अपने नाम उसको कॉपीराइट करा सकता है। पोर्टेबल है, किसी भी आप प्लेटफॉर्म पे से रन कराइए, नो प्रॉब्लम। वर्सेटाइल होता है ये, it's it is capable to perform multiple task, बहुत सारे काम कर सकता है जो विंडोज़ कर सकता है, एज कंपेयर टू विंडोज़ से ज़्यादा बेटर है, क्योंकि स्पेशली नेटवर्किंग या सर्वर के लिए बहुत ज़्यादा बेटर है। इसमें कोई एंटीवायरस की ज़रूरत नहीं होती है।
अब देखते हैं Architecture. Architecture में क्या होता है कि जो एक्चुअल में basic architecture of operating system है या कोई भी operating system हो तो Linux का भी नॉर्मल operating system की तरह ही Architecture होता है। तो इसमें सबसे बॉटम पे हार्डवेयर रहेगा, हार्डवेयर में रहेगा सीपीयू, मेमोरी, डिस्क, टर्मिनल्स। तो सीपीयू जानते हैं आप, मेमोरी जानते हैं, डिस्क जानते हैं। टर्मिनल्स क्या होते हैं, जो कनेक्टर्स होते हैं उन्हें टर्मिनल्स कहते हैं। और नॉर्मली Linux में टर्मिनल्स वैसे कमांड लाइन को भी कहा जाता है, जहाँ से हम मोस्टली हर काम करते हैं। और इसके बाद फिर Linux operating system होता है, जिसमें सारे operating system के फंक्शन रहते हैं, चाहे तो प्रोसेस को मैनेज करना हो या मेन मेमोरी को मैनेज करना हो, फाइल सिस्टम को मैनेज करना हो या आईओ डिवाइसेस को मैनेज करना हो, ये सारा काम हमारा Linux ओएस इस यहाँ ये एक तरह का क्या करता है, ये सिस्टम कॉल इंटरफेस प्रोवाइड कराता है। सिस्टम कॉल इंटरफेस क्या करती हैं कि जो भी यूजर प्रोग्राम हैं उनको ओएस से कनेक्ट कराती हैं या इंटरफेस प्रोवाइड कराती हैं। तो ये सारा जो भी डिटेल्स रहता है ये कहाँ रहता है, कर्नल मोड में रहता है। तो कर्नल मोड में वही काम होते हैं जो operating system उनको करती है, मतलब यूजर मोड में, यूजर मोड वाले काम कर्नल मोड में परमिशन नहीं होते हैं जब तक कि उन्हें परमिशन ना दी जाए। नेक्स्ट होता है स्टैंडर्ड लाइब्रेरी। स्टैंडर्ड लाइब्रेरी जो होती हैं ये बेसिकली फाइल्स को कंटेंट किए रहते हैं कि आपकी फाइल्स हैं, जो भी लाइब्रेरी में फाइल्स पड़ी हुई हैं उनको आप डिलीट करना, ओपन करना, क्लोज करना, रीड करना या नई प्रोसेस को क्रिएट करना, ये भी हमारा यूजर मोड में आता है। तो ये लाइब्रेरी इंटरफेस प्रोवाइड कराता है। नेक्स्ट होता है इसमें standard utility programs. Standard utility programs जो होते हैं ये क्या करते हैं, यूजर इंटरफेस प्रोवाइड कराते हैं, मतलब यूजर यहीं से कनेक्ट होता है हमारे operating system से। तो यूज़र को जैसे कि कुछ कमांड टाइप करनी है तो सेल में टाइप करेगा। एडिटर्स होते हैं, B vi editor use होता है Linux में, और सेल जो मोस्टली सेल यूज होता है उसे हम बैश कहते हैं, बॉर्न अगेंस्ट सेल। और कंपाइलर्स होते हैं जो हमारे जो भी लैंग्वेज है उसको ट्रांसलेट करते हैं। तो ये सारा काम होता है हमारा यूजर मोड में। यूजर मोड का मतलब होता है कि जिसमें केवल यूजर कैपेबल है करने में, बाकी operating system वाला जो काम होगा वो कर्नल में होता है। तो ये था Architecture. नेक्स्ट Architecture में ही कुछ बेसिक कंपोनेंट होते हैं, जैसे कर्नल हो गया, सेल हो गया, फाइल सिस्टम हायरार्की या इसे फाइल सिस्टम directory स्ट्रक्चर भी कहते हैं। कुछ डायरेक्टरी होती हैं जो परमानेंट हमारी सिस्टम में रहती हैं। तो सबसे पहले कर्नल को देखते हैं। तो कर्नल हमारा Linux, एक्चुअली Linux का हार्ट कहते हैं इसे। सेल जो होती हैं चार प्रकार की सेल होती हैं। तो सबसे पहले जो सेल आई थी बॉर्न सेल आया था, उसके बाद सी सेल आया। जो सी सेल था इसमें कुछ एक्स्ट्रा फंक्शनलिटी ऐड हो गई थी, सी लैंग्वेज की स्टेटमेंट वगैरह हो गए। कौन सेल आया ये इससे थोड़ा बेटर था। इसमें क्या था क्योंकि कुछ फंक्शन स्टोर करने में कैपेबल था, लेकिन प्रेजेंट में जो बॉर्न अगेन सेल है, बेस्ट सेल कहते हैं, ये सबसे बेस्ट है और पॉपुलर है और प्रेजेंट में यूज भी हो रहा है।
फाइल सिस्टम हायरार्की की बात करते हैं तो इसमें कुछ डायरेक्टरी होती हैं जो इम्पोर्टेंट फाइल्स स्टोर करती हैं, उनके नेम भी उसी हिसाब से उनको डिवाइड किया गया है। जैसे बिन है तो बिन डायरेक्टरी बाइनरी फाइल्स को स्टोर करती है। बूट डायरेक्टरी जो होती है ये हमारी सिस्टम की जो बूटिंग में यूज होती हैं फाइल्स उनको स्टोर करती है। डेव होती है डिवाइस की जो भी फाइल्स होती है उनको स्टोर करती है। इसी तरह से ईडीसी होती है वो कॉन्फ़िगरेशन फाइल को स्टोर करती है। होम होती है ये जो भी होम यूज़र को छोड़ के सभी यूज़र की जो भी डायरेक्ट फाइल्स हैं या डायरेक्टरी है होम रूट डायरेक्टरी उनको स्टोर करती है। लाइब्रेरी डायरेक्टरी होती है लाइब्रेरी फाइल्स को स्टोर करती है। एम एन टी होती है जो माउंटेड फाइल्स हैं उनकी जो भी फाइल्स होंगी माउंटेड हो रही डिवाइसेस उनकी जो फाइल्स होगी वो यहाँ पे स्टोर होती है टेम्प्रेरी। और रूट डायरेक्टरी जो होती है ये होम डायरेक्टरी होती है रूट यूजर की। इसके बाद क्या होता है, डायरेक्ट हम जंप करते हैं Linux command पे। तो Linux की जो कमांड है वो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में डिवाइड की गई हैं। तो पहली कमांड मतलब पहले ये रहेगा कि सबसे पहले हम डायरेक्टरी को एक्सेस करेंगे तो डायरेक्टरी के लिए कमांड बनाई गई है। इस तरह से फिर फाइल को एक्सेस करेंगे तो फाइल के लिए स्पेशल कमांड बनाई गई है। फाइल्स में प्रिंटर के लिए, कम्युनिकेशन के लिए तो कम्युनिकेशन के अलग अलग कमांड है, डेट के लिए अलग कमांड है। कुछ इनपुट आउटपुट रीडायरेक्शन, जब भी आउटपुट हमें एक फाइल से दूसरी फाइल में रीडायरेक्ट करना होता है तो उसके लिए अलग कमांड है। और उसके बाद फिर लास्ट हम देखेंगे Shell स्क्रिप्ट। तो सबसे पहले देखते हैं डायरेक्टरी कमांड। जो डायरेक्टरी कमांड होती हैं ये डायरेक्टरी को एक्सेस करने के लिए होती हैं कि डायरेक्टरी को बनाना, उसे डिलीट करना और उसमें एक डायरेक्टरी से दूसरी डायरेक्टरी में आपको स्विच करना। तो सबसे पहले है M K D I R. M K D I R का मतलब होता है कि डायरेक्टरी को मेक करना, मेक मतलब बनाना। तो इसमें तीन ऑप्शन पढ़े थे हमने। सबसे पहले पी, पी का मतलब ये था कि कोई भी डुप्लीकेट डायरेक्टरी आप बना सकते हैं, जो डायरेक्टरी का नाम हमारी पेरेंट डायरेक्टरी का भी रहेगा वही नाम हमारी चाइल्ड डायरेक्टरी का भी रहेगा। नेक्स्ट पढ़ा हमने B dash B, B means verbose. इसका मतलब होता है कि जब भी डायरेक्टरी क्रिएट होगी तो हमें एक मैसेज या इंडिकेशन मिलेगा कि ये इस नाम की डायरेक्टरी क्रिएट हो गई है, तो ये मैसेज देने के लिए होता है। डैश एम था जो ये मोड था कि जब भी हम डायरेक्टरी को क्रिएट करेंगे तो उसके एट्रीब्यूट जो है कि डायरेक्टरी को कौन एक्सेस कर सकता है, कौन रीड राइट कर सकता है। तो जैसे तीन तरह के इसमें यूजर्स होते हैं, एक ओनर होता है, दूसरा ग्रुप होता है, थर्ड होता है अदर्स यूजर्स। तो उसमें सबके लिए हम एक परमिशन दे सकते हैं कि जो डायरेक्टरी क्रिएट की गई है वो उसको जो भी अगर मान लीजिए ओनर के लिए क्रिएट की गई है तो वो रीड कर सकता है, राइट कर सकता है या एग्जीक्यूट कर सकता है। उसके लिए कुछ कोड होते हैं। तो ये चेंज, चेंज मोड में आता है। चेंज मोड ये डिसाइड करते हैं, जैसे कि अगर आपने read write R W X दे दिया, इसका मतलब हो गया कि जो भी ओनर है या ग्रुप है उसको तीनों काम परफॉर्म कर सकता है, मतलब डायरेक्टरी को रीड भी कर सकता है, राइट भी कर सकता है और उसे एग्जीक्यूट भी कर सकता है। और इसको ऑक्टल में रिप्रेजेंट करने के लिए क्या करते हैं, हम जीरो से लेकर सेवन तक के नंबर इसको रिप्रेजेंट किए जाते हैं। अगर ट्रिपल सेवन लिख दिया इसका मतलब हो गया कि ओनर भी और ग्रुप भी और यूजर्स भी तीनों इसको रीड राइट एग्जीक्यूट कर सकते हैं। और सेवन का जो बाइनरी से आता है ट्रिपल वन इसका कोड होता है, तो ट्रिपल वन का मतलब हो गया कि इसमें रीड भी है और राइट भी है और एग्जीक्यूट भी है। और ज़्यादा डिटेल में समझना हो तो आप ये डायरेक्टरी सी एच मोड नाम का लेक्चर आप चेक कर सकते हैं या एम के डी I R की कमांड से रिलेटेड भी लेक्चर आप चेक कर सकते हैं इसके लिए। सी डी जो कमांड होती है ये चेंज डायरेक्टरी होती है। चेंज डायरेक्टरी का मतलब होता है कि आप एक डायरेक्टरी से दूसरी डायरेक्टरी में कैसे जंप करेंगे या स्विच करेंगे। तो इसके लिए सिंपल होता है, सी डी लिखेंगे। सी डी के बाद आप कोई भी डायरेक्टरी का नाम लिख दीजिए तो उस डायरेक्टरी में चले जाएंगे, या सी डी लिखने के बाद टिल्ड का ऑप्शन लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, आप डायरेक्ट अपनी रूट डायरेक्टरी में आ जाएंगे, पेरेंट डायरेक्टरी में सॉरी। उसके बाद सी डी डैश लिखेंगे। डैश लिखने के बाद क्या हो जाएगा कि आप पहली डायरेक्टरी में, जो इससे पहले जो डायरेक्टरी में थे उसमें मतलब प्रीवियस में चले जाते हैं। और C D dash dot dot का मतलब होता है आप अपनी पेरेंट डायरेक्टरी में चले जाएंगे, जो आपकी पेरेंट डायरेक्टरी थी जिससे मतलब आप मतलब पेरेंट हैं जिसमें आपके। सी डी स्लैश का मतलब होता है आप तुरंत अपनी रूट डायरेक्टरी में चले जाएँ। रूट डायरेक्टरी जहाँ पे क्या होता है, जहाँ पे हमारी रूट जो भी डायरेक्टरीज हैं वो सब स्टोर होती हैं, वो वहाँ पे चले जाएंगे। एल एस होता है कि जो भी डायरेक्टरी का डेटा है या डायरेक्टरी है टोटल, ये उनको लिस्ट कर देता है, शो कर देता है और उनके बारे में डिटेल्स। तो ऑप्शन डिसाइड करते हैं कि आपको क्या शो करना है। तो अगर डैश ए लिखा है इसका मतलब हो गया कि हिडन डायरेक्टरी भी शो होगी और जो नॉट हिडन है वो भी शो होगी, दोनों तरह की। डैश एल का मतलब होता है कि लार्ज डेटा में शो होगा। लार्ज का मतलब ये होता है कि जो भी कंटेंट है हमारा वो कैसे शो होगा, उसमें उसमें ये भी डिटेल दी है, मतलब परमिशन भी दी रहेंगी, वो डायरेक्टरी है फाइल है वो भी दिया रहेगा, उसके बाद उसके उनका एड्रेस भी दिया रहेगा, डेट भी दी रहेगी और उसकी डेटा की साइज़ भी दी रहेगी। इस तरह से पूरा कंप्लीट डिटेल शो होता है। डैश आर का मतलब होता है रिवर्स ऑर्डर में, कि जो भी फाइल्स या कंटेंट देख रहे हैं वो कैसे फॉर्म में आएगा, रिवर्स ऑर्डर में। और डैश एन का मतलब होता है कि इसमें एड्रेस की जगह, मतलब उनका जो भी एड्रेस है ग्रुप का या ओनर का, वो ना शो होके उनकी ग्रुप आईडी और ओनर आईडी शो करती है इसमें। जब ये कमांड हम यूज करते हैं, सॉरी कमांड नहीं ऑप्शन यूज करते हैं सी एल एस के साथ में। एल एस के साथ में यदि हम एल टी लिखते हैं तो एल टी में वो उनके टाइम के अकॉर्डिंग वो भी फाइल्स हमारी शॉर्ट हो जाती हैं। और कलर में क्या होता है कि आप कलरफुल चाहते हैं तो यस या नो करेंगे तो वो कलरफुल में डेटा हमारा आ जाता है। आर एम डी आर होती है, ये डायरेक्टरी को रिमूव करने के लिए यूज होती है। नेक्स्ट पढ़े थे हमने filters. Filters स्पेशली फाइल्स के लिए बनाए गए हैं या फाइल्स में जो डेटा दिया गया है उन्हें कैसे हम फेच करें। तो इसके लिए फाइल्स में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कमांड होती है वो कैट कमांड होती है। ये हमारा इनपुट इनपुट नहीं सॉरी आउटपुट रीडायरेक्शन में भी यूज होता है। तो कैट लिखें, कैट के बाद सिंपल ग्रेटर देन साइन या इसे हम ओपन एंगल ब्रैकेट भी बोलते हैं। ये लिखने के बाद फाइल का नाम लिखेंगे। फाइल का नाम लिखें लिखने के बाद फिर क्या करेंगे, जो भी हमें एंटर करने के बाद जो भी टाइप करना हो टाइप कर देंगे। उसके बाद कंट्रोल और प्लस कैपिटल डी लिखेंगे तो वो फाइल हमारी सेव हो जाएगी। जब फाइल सेव हो जाएगी उस फाइल को हमें फिर से देखना होगा तो अब कैट लिखेंगे, वो फाइल का डेटा जो भी होगा वो कंप्लीट शो हो जाएगा। तो कैट कमांड फाइल को क्रिएट करने के लिए और फाइल का डेटा शो करने के लिए यूज होती है।
नेक्स्ट थी हेड। हेड का मतलब ये होता है कि जो भी फाइल का कंटेंट है वो फर्स्ट टेन लाइन शो करेगा बाय डिफ़ॉल्ट, अदरवाइज आप क्या कर सकते हैं, उनको डिफाइन कर सकते हैं कि हमें इतनी फाइल शो करनी है। इसके बाद टेल था, टेल हेड का जस्ट रिवर्स होता है, मतलब ये क्या होता है, जो भी कंटेंट होता है वो बिलो से शो करता है, नीचे से। शॉर्ट कमांड क्या थी कि जो भी फाइल का कंटेंट है उसको शॉर्ट कर देगा, एक अरेंज कर देगा, मतलब एक राइट ऑर्डर में, या तो वो मतलब न्यूमेरिकल में है तो इसकी जो शॉर्टिंग की कंडीशन होती है Linux में, इसमें क्या रहता है कि जो भी न्यूमेरिकल डेटा है वो सबसे हाई प्रायोरिटी होती है, मतलब जीरो से लेकर टेन नाइन तक। उसके बाद फिर होता है लोअर केस अल्फ़ाबेट, मतलब A B C D small में रहेंगे। उसके बाद फिर कैपिटल वाले हमारे A B C D up to Z तक शॉर्ट होते हैं। नेक्स्ट कमांड पढ़ी हमने यूनिक कमांड। यूनिक कमांड क्या करती है कि जो भी डुप्लीकेट लाइंस हैं उनको रिमूव कर देती है फाइल्स में, केवल वही यूनिक लाइंस शो करती हैं, या जो भी डुप्लीकेट लाइंस हैं तो उनमें केवल एक ही लाइन शो होती है। यूनिक में यदि हमें देखना है कि डुप्लीकेट लाइंस कौन, केवल डुप्लीकेट लाइंस ही शो करें तो उसके लिए डैश डी होता है कैपिटल, और यदि हम चाहते हैं सिर्फ यूनिक ही शो करें तो उसके लिए डैश यू होता है। piping में क्या होता है कि piping एक तरह से एक कंसेप्ट है कि जिसमें एक से अधिक कमांड हम एक साथ एग्जीक्यूट कर सकते हैं कि पहली कमांड का जो आउटपुट रहेगा वो दूसरे के लिए इनपुट का काम करता है। तो इसमें piping में हमने देखा देखा था कि शॉर्ट किया डेटा, शॉर्ट करने के बाद उसको हम यूनिक भी कर सकते हैं। तो शॉर्ट और पाइप की piping का जो सिंबल होता है वो लॉजिकल और होता है। उसके बाद हम क्या कर सकते हैं कि जो भी डेटा है उसको यूनिक करना है तो लिख देंगे, तो उसके बाद डुप्लीकेट लाइन्स उसमें नहीं आएंगे। डब्ल्यू सी क्या करता है कि जो भी डेटा है या फाइल्स का कंटेंट है उसमें वर्ड काउंट करता है, कैरेक्टर काउंट करता है और नंबर ऑफ लाइंस को काउंट करके शो करता है। तो ये डब्ल्यू सी जो है ये नॉर्मल हम एम एस ऑफिस में भी पढ़ते हैं, चाहे तो वो एम एस वर्ड हो या एम एस एक्सेल हो, उसमें भी रहता है। ग्रेप कमांड जो यूज होती है, ग्रेप कमांड क्या करती है कि जो भी डेटा दिया गया है उसको उसमें पार्टिकुलर डेटा को हम सर्च कर सकते हैं, इस तरह से सर्चिंग की तरह काम करता है। तो ग्रेप लिखेंगे, उसके बाद सर्च का उसमें कुछ ऑप्शन भी होते हैं, उसके बाद डेटा लिखेंगे तो आपको सर्च करके सारा डेटा आ जाएगा जो भी आप सर्च कर रहे थे। नेक्स्ट होती है T A C. T A C जो कमांड होती है कैट की जस्ट रिवर्स होती है, मतलब कैट में क्या होता है जो डेटा टॉप टू बॉटम आता है और टी ए सी में जो डेटा शो होगा वो बॉटम टू टॉप शो होगा। नेक्स्ट कमांड थी इसमें S C D. S C D ये जो कमांड होती है ये हमारे एम एस ऑफिस के फाइंड एंड रिप्लेस कंसेप्ट की तरह काम करती है कि जैसे कोई डेटा हमें सर्च किया, सर्च करने के बाद जिससे हमें रिप्लेस करना है उसका नाम लिख देंगे और रिप्लेस कर देंगे तो रिप्लेस हो जाता है। इसमें कुछ और भी एक्स्ट्रा कमांड हैं जैसे कि कट करना, मतलब कोई भी डेटा हम कट करके स्पेशली वही पार्ट देख सकते हैं जो हमें देखना है।
और आर एम कमांड होती है, ये फाइल्स के जो भी कंटेंट है फाइल्स को रिमूव करने के लिए होती है, इवन तो ये डायरेक्टरी के लिए भी काम करती है। तो इसमें कुछ ऑप्शन होते हैं। स्टार, स्टार जो जैसे एसक्यूएल में, एसक्यूएल में कोई भी सिलेक्ट स्टार लिखते हैं, स्टार का मतलब होता है कि जो भी कंप्लीट कॉलम है सब में जो ऑपरेशन परफॉर्म होंगी सभी कॉलम के लिए एप्लीकेबल होंगी। इसी तरह से इसमें क्या होता है, जब स्टार लिखते हैं तो उसमें जो भी डायरेक्टरी में जितनी भी फाइल होगी वो सबके लिए कंडीशन अप्लाई होती है, तो सारी फाइल्स रिमूव हो जाएंगी उसकी। और आई का मतलब होता है, डैश आई का मतलब होता है इंटरेक्टिव, कि जो भी फाइल आप रिमूव कर रहे हैं उसके लिए आपसे एक बार, जैसे बाय डिफ़ॉल्ट गलती से कभी आपसे कमांड मान लीजिए रन कर गया तो उसमें आपके पास एक बार वार्निंग या स्ट्राइक आएगा कि do you want to delete this files, क्या आप इस फाइल को डिलीट करना चाहते हैं, तो यस या नो का ऑप्शन आएगा। यदि आप गलती से कर रहे हैं तो आप नो कर देंगे तो वो फाइल डिलीट नहीं होगी। नेक्स्ट होता है एफ। एफ का मतलब होता है कि कोई वार्निंग आ रही है आप डिलीट करने पर, तो डैश एफ लिखने के बाद कोई वार्निंग नहीं आती, विदाउट वार्निंग वो फाइल्स आपकी रिमूव हो जाती है। डैश आर का मतलब होता है रिकर्सिव। यहाँ देखिए डैश आर का मतलब रिवर्स नहीं है, यहाँ यहाँ मतलब रिकर्सिव है। रिकर्सिव का मतलब होता है कि यदि आप किसी भी डायरेक्टरी में हैं कुछ रिमूव कर रहे हैं और डैश आर लिख दिया तो वो पूरी डायरेक्टरी में अप्लाई होता है, मतलब कंप्लीट डायरेक्टरी हमारी रिमूव हो जाएगी उसकी, यहाँ तक कि जो डायरेक्टरी की सब डायरेक्टरी होंगी उन पर भी इफेक्ट पड़ेगा। डैश आर एफ का मतलब होता है कि रिकर्सिव प्लस फोर्स। फोर्स का मतलब होता है कि जो भी फाइल्स है विदाउट वार्निंग सभी रिमूव हो जाएंगे। टेल में क्या था, टेल देख लिया, sorry. C P, C P means होता है कॉपी। तो कॉपी जैसे रिमूव में क्या होता है, फाइल रिमूव करना, कॉपी का मतलब कॉपी करना, एक डायरेक्टरी से दूसरी डायरेक्टरी में फाइल, मतलब कॉपी का मतलब क्या होता है कि डेटा पहले में रहेगा दूसरे में भी चला जाएगा, उसकी डुप्लीकेट एक कॉपी चली जाती है। तो डैश आर का मतलब वही है रिकर्सिव सेम आर एम की तरह। डैश आई का मतलब इंटरेक्टिव सेम, और डैश बैकअप का मतलब होता है कि जो भी फाइल्स आप कॉपी कर रहे हैं उसका एक बैकअप बन जाएगा डेस्टिनेशन में, ठीक है, ओवरराइट होने से पहले। डैश पी ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सी पी के केस में, क्योंकि इसमें जो भी फाइल आप कॉपी करते हैं, एक्चुअली क्या होता है कि जब कॉपी करते हैं तो कॉपी करने के बाद उसकी जो भी फाइल के एट्रीब्यूट होते हैं वो चेंज हो जाते हैं, मतलब जो डेट होती है वो नई हो जाती है। लेकिन आप डैश पी लिख देंगे तो जो भी फाइल्स की डेट होगी, मान लीजिए कोई फाइल्स है ट्वेंटी टू मई को बनाया गया है और उसको आप आज कॉपी कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा, उसमें जो भी डेट डैश पी लिखने के बाद जो भी डेट आएगी न्यू मतलब नई नई लोकेशन पे, वो ट्वेंटी टू मई ही शो करेगा इसमें। तो ये इसका बेनिफिट रहता है। नेक्स्ट है M B. M B means होता है मूव करना, मतलब कॉपी मतलब होता है कि डेटा की डुप्लीकेट फाइल्स जा रही है, मूव मीन्स हो रहा है कि डेटा अपनी जगह से मूव मतलब अपनी लोकेशन को डिस्प्लेस कर रहा है, मतलब चेंज हो रहा है, लोकेशन ही चेंज कर रहा है वहाँ से। तो इसमें डैश आई इंटरेक्टिव मतलब परमिशन पूछेगा do you want to move, और स्टार का मतलब हो गया कंप्लीट डायरेक्टरी, और डैश बी का मतलब होता है बर्बज। बर्बज का मतलब ये होता है कि आपसे जो भी डेटा मूव हुआ है उसकी एक इंडिकेशन या मैसेज या एक्नॉलेजमेंट आपके पास शो होगा कि ये मैसेज मूव किया, ये डेटा मूव किया गया है यहाँ से। सफिक्स होता है, ये बैकअप की तरह करता है सीपी के। मैं सफिक्स में क्या रहेगा कि जो भी डेस्टिनेशन फाइल है उसको ओवरराइट होने से पहले क्या हो जाएगा, उसका एक बैकअप बन जाता है, डॉट बैक करके बन जाता है कुछ फाइल्स।
नेक्स्ट कमांड है Who command. Who command का मतलब होता है ये हमारे यूजर से रिलेटेड है कि यूजर्स कौन कौन यूजर्स हैं, क्या कर रहे हैं, या सिस्टम से डेटा को ये शो करता है। तो ये स्पेशली ये सर्वर पे यूज होती है, नेटवर्किंग में स्पेशली यूज होती है कमांड। तो ये क्या बताती है कि सबसे पहले इसमें जो ऑप्शन ही हम स्टार्ट करते हैं, क्योंकि ऑप्शन ही तो सारा डिटेल्स हैं, वैसे तो नॉर्मली कुछ नहीं होता फाइल्स में कमांड में। तो डैश एम का मतलब होता है इसमें क्या रहेगा कि होस्ट नेम क्या है और यूज़र नेम क्या है ये शो होगा। और डैश कैपिटल एच लिखने से क्या हो जाता है, हेडिंग शो होती हैं कि ये पहला कमांड है, यूजर्स नेम है, टर्मिनल्स नेम है या सिस्टम नेम है, ऐसे शो करके आता है। यदि डैश कैपिटल एच नहीं लिखेंगे तो इस तरह से हेडिंग नहीं आएगी और जो भी डेटा आएगा सिर्फ डेटा शो करेगा। डैश पी का मतलब होता है प्रोसेस, लिस्ट ऑफ प्रोसेस कितनी रन कर रही हैं वो शो, शो करता है इसे। इसके लिए पी एस कमांड भी होती है प्रोसेस देखने के लिए। डैश टी से क्या होता है कि जो भी यूजर्स हैं करंटली उनकी स्टेटस शो करेगा। प्लस का मतलब यूजर, यूजर प्रेजेंट है और माइनस का मतलब लॉग आउट हो गया है। डैश यू का मतलब होता है कि लिस्ट ऑफ लॉग्ड, कितने यूजर्स लॉग्ड हैं, लॉग्ड इन हैं उनका पूरा डिटेल शो करता है कि मतलब users A B C D E F इस तरह से छः यूजर्स लॉग्ड इन हैं, तो पूरे यूजर्स का नाम डिटेल्स शो करेगा क्या कर रहे हैं। डैश पी का मतलब होता है कि जो सिस्टम है हमारा लास्ट टाइम कब बूट हुआ था, मतलब कब उसे स्टार्ट किया गया था, वो उसमें डिटेल्स आएगा उसका। डैश एल का मतलब होता है कि कितनी सिस्टम लॉगिन प्रोसेस डिटेल्स, कि जो भी सिस्टम में प्रोसेस हैं उनकी लॉगिन डिटेल्स शो करता है। और डी मीन्स होता है डेड, कि जो भी प्रोसेस डेड हो गई हैं उनकी लिस्ट या उनके बारे में जानकारी होती है। देखिए डैश यू का मतलब हो रहा था कि list of logged in users show कर रहे थे। इसी तरह से डैश क्यू का मतलब होता है कि टोटल नंबर ऑफ यूजर्स कितने हैं, मतलब यूजर्स के बारे में डिटेल्स नहीं आएगा, केवल ये बताएगा कि टोटल नंबर ऑफ यूजर्स कितने सिस्टम में प्रेजेंट में हैं। डैश आर का मतलब होता है कि जो सिस्टम का करंट रन लेवल है वो का क्या है वो शो करता है। डैश ए का मतलब होता है कि जो भी लॉग्ड इन यूजर्स हैं उनके बारे में डिटेल आता है इस तरह से। तो ये who am who command का काम होता है। हु एम आई कमांड जो होती है ये आपके खुद के बारे में बता देती है कि आपका I P address, इसके लिए फिर I P config होता है जो I P address show करता है। Who I am में मतलब ये रहेगा कि आगे यदि मान लीजिए आप किसी सिस्टम में लॉग्ड इन है, आपको नहीं पता कि क्या, क्या मतलब किस यूजर से मैं लॉग्ड इन हूँ, तो आपको ये शो कर देगा, तुरंत बता देगा। डेट कमांड जो यूज होती है ये बेसिकली डेट को शो करने के लिए यूज होती है कि आप डेट जानना चाहते हैं तो सिंपल डेट लिखेंगे विदाउट ऑप्शन के, तो नॉर्मल डेट शो हो गया है, मतलब डेट आएगा और उसके बाद टाइम भी शो करेगा और उसको G M T by default show करता है। यदि आप उसको यू यू टी सी में देखना चाहते हैं तो डैश यू लिखेंगे तो यू टी सी में शो कर देगा। जो सी एच मोड होता है ये एम के डी I R में हम डिटेल में पढ़े हैं, तो वही है। इसमें सी एच मोड में क्या रहता है कि जो भी फाइल्स या डायरेक्टरी आप क्रिएट कर रहे हैं उसमें वो फाइल्स यूज़र के लिए या ओनर, ओनर या यूजर्स या फिर आप ग्रुप के लिए जो फाइल्स की परमिशन है, मतलब फाइल्स को कौन रीड कर सकता है, कौन राइट कर सकता है, कौन एग्जीक्यूट कर सकता है, ये आप खुद से डिसाइड कर सकते हैं। मतलब यदि आपने रीड राइट का ऑप्शन दे दिया, एग्जीक्यूट का नहीं दिया है, तो उस फाइल्स को कोई इंस्टॉल नहीं कर पाएगा, मतलब यदि सॉफ्टवेयर होगा तो। और सिर्फ रीड का ऑप्शन दिया है तो उस फाइल को सिर्फ रीड करेगा, कोई उसमें मॉडिफिकेशन या राइट नहीं कर पाएगा। और उसके लिए नॉर्मल ऑक्टल रिप्रेजेंटेशन होता है, एक सिंबल रिप्रेजेंटेशन होता है। सो सिंबल में आप सिर्फ आर डब्ल्यू एक्स लिखते हैं, जैसे जी ग्रुप लिखा तो जी बराबर लिखेंगे आर डब्ल्यू एक्स, तो इससे क्या हो जाएगा, तीनों परमिशन मिल गई हैं ग्रुप को। और या जी बराबर सिर्फ आर डब्ल्यू लिखा तो इसका मतलब सिर्फ रीड राइट कर सकता है। इसी तरह से सिंपल आर लिखेंगे तो सिर्फ उसे रीड ही कर सकता है। इसी तरह से ऑक्टल रिप्रेजेंटेशन में क्या होता है, जीरो से सेवन तक कोड दिए जाते हैं। यदि फोर कोड दे रहे हैं तो फोर की वैल्यू क्या होती है, बाइनरी वैल्यू वन जीरो जीरो होती है। वन जीरो जीरो का मतलब होता है कि वन मीन्स हो गया सिर्फ राइट, और जीरो जीरो का मतलब उसे सॉरी वन का मतलब रीड रहेगा पहली पोजीशन पे, है ना। और सेकंड और थर्ड पोजीशन पे क्या रहेगा, राइट एंड एग्जीक्यूट। तो वो क्या रहेंगे, जीरो जीरो, इसका मतलब वो जो भी यूजर्स या ग्रुप है वो उसको राइट और एग्जीक्यूट नहीं कर पाएगा। तो ये ऐसे चेंज मोड में रहता है। डिस्प्ले कमांड है, डिस्प्ले कमांड जो होती हैं वो स्पेशली जो भी फाइल्स है उसका कंटेंट कैसे शो होगा उसके लिए यूज होती हैं। तो इसमें कैट भी यूज होती है, कैट भी हमारा वही डिस्प्ले कमांड है, लेकिन कैट में क्या होता है कि जो डेटा है वो as it is complete show करता है, इसमें कोई चेंज नहीं आता है। जो पीजी कमांड है ये थोड़ा डाउटफुल है, पीजी कमांड यूनिक के लिए बनाया था, प्रेजेंट में ये काम नहीं कर रहा है, ट्राई करेंगे कैसे काम करता है। लेकिन पीजी जो है, पीजी और मोर सेम ही होते हैं। मोर में क्या रहता है कि जो भी डेटा है उस डेटा को आप अपने अकॉर्डिंग, मतलब आप अपनी जो भी फाइल्स है या फाइल का कंटेंट है, आप एक पेज में कितनी लाइन शो करना चाहते हैं तो उतनी लाइन ऑप्शन से दे देंगे। तो डैश एन ऑप्शन होता है, आगे डैश फोर लिख देंगे तो एक पेज में आपकी चार लाइन ही शो होगी। उसके बाद नेक्स्ट पेज में ऑप्शन आएगा मोर पे, मोर पे आप क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट फोर लाइन शो करेंगी, फिर नेक्स्ट फोर लाइन शो करेंगे। इसी तरह से प्लस स्ट्रिंग का मतलब होता है कि आप किस स्ट्रिंग से शो करना चाहते हैं, तो उसमें क्या करेगा, ऊपर स्किपिंग का ऑप्शन लिख के आएगा और उस स्ट्रिंग से स्टार्ट होगा आपका कंटेंट जिस स्ट्रिंग को आपने इंसर्ट किया था उसमें, मतलब ऑप्शन में लिखा था। डैश डी का मतलब होता है कि जैसे डैश डी लिखेंगे इसका मतलब डिस्प्ले होता है। तो इसमें क्या करेंगे, दो तरह का ऑप्शन आएंगे, या तो एस्केप का ऑप्शन आएगा, एस्केप करेंगे तो आप क्या करेंगे नेक्स्ट पेज पे चल चलते जाएंगे, और जैसे क्यू प्रेस करेंगे तो क्या हो जाएगा, आप क्विट कर जाएंगे उस उस मोर कमांड से। तो ये जो क्विट होता है ये बाय डिफ़ॉल्ट भी काम करता है, क्यू इसके लिए प्रेस करना होता है। नेक्स्ट होता है P R command. P R command basically कहाँ यूज होती है कि जो भी डेटा हम प्रिंट करने जा रहे हैं, प्रिंट करने से पहले उसको कैसे प्रिपेयर करें, या ऐसे हम प्रिंट पे भी कहते हैं, जब भी हम फाइल कोई प्रिंट करते हैं अपने डेस्कटॉप में तो क्या करते हैं, उसको हम प्रिंट पे भी बनाते हैं कि जो भी डेटा है हमें एक फाइल एक पेज में प्रिंट करना है या दो पेज में प्रिंट कराना है या कौन सा पार्ट एक्स्ट्रा है जो रिमूव करना है। तो इसी तरह से इसमें भी एक काम करता है पी आर। तो इसमें कुछ ऑप्शन होते हैं, जैसे प्लस वन लिख दिया, इसका मतलब पेज नंबर वन शो होगा, पेज नंबर वन भी शो होगा, टू भी शो होगा, थ्री भी शो होगा, आगे जितने भी पेज होंगे। लेकिन पेज नंबर फाइव लिख दिया, इसका मतलब क्या होगा कि वन टू फोर नहीं शो होंगे, सिर्फ फाइव शो होगा। यदि फाइव के बाद कुछ और भी पेज होंगे तो वो शो होंगे, अदरवाइज कोई पेज शो नहीं होगा। डैश डैश कॉलम का मतलब होता है कि जो भी फाइल्स का डेटा है उसमें आप कितने कॉलम शो करना चाहते हैं एक पेज में, तो वो कॉलम शो करते हैं। डैश डी का मतलब होता है कि जो भी स्पेस रहेगा वो स्पेस आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं करेक्टर के बीच में, तो क्या हो जाएगा, स्पेस बढ़ जाता है जैसे डैश डी लिखने के बाद में। डैश एच का मतलब होता है आप जो भी आपका पेज है उसे प्रिंट करने से पहले उसमें आप हेडर ऐड कर सकते हैं। हेडर फुटर होते हैं ना, तो वही हेडर है, तो हेडर आप जैसे हेडर का नाम लिख देंगे तो वो हेडर शो होता रहता है। डिस्प्ले कमांड के बाद हमने देखा kill command. Kill command basically use होती है कि जो भी नंबर ऑफ प्रोसेस हैं उसमें आप किसी प्रोसेस को डिलीट करना चाहते हैं तो इससे सिंपल किल लिखेंगे, उसके बाद उसकी प्रोसेस आईडी लिखते हैं, उसे पीआईडी कहते हैं। तो प्रोसेस आईडी कैसे पता करते हैं, इसको जानने के लिए हम क्या लिखते हैं, पीएस command, पीएस लिखते हैं। नॉर्मल पीएस लिखने के बाद जितनी प्रोसेस हमारे सिस्टम में रन कर रही हैं उनका सारा डिटेल आ जाएगा। उसके बाद आप क्या करेंगे, सिंपल उस प्रोसेस आईडी को देख लेंगे जिस प्रोसेस को आपको किल करना है, तो किल लिखने के बाद प्रोसेस आईडी लिखेंगे, वो प्रोसेस हमारी टर्मिनेट हो जाएगी। किल डैश एल से क्या होता है कि जो भी प्रोसेस के सिग्नल हैं वो सारे सिग्नल शो करते हैं, तो आप सिग्नल से भी डिलीट कर सकते हैं। जैसे आप सिग्नल सेंड करेंगे तो उस प्रोसेस को वो सिग्नल उसे टर्मिनेट कर देता है। और यदि आप चाहते हैं कि पूरी operating system को क्लोज करना है एक साथ, तो उसके लिए होता है किल डैश एस और किल कैपिटल में किल रहेगा पूरा कंप्लीट और डैश वन रहेगा, तो इससे क्या हो जाएगा, हमारा सिस्टम कम्प्लीटली टर्मिनेट हो जाएगा। और जो सॉरी जो डैश एस है वो स्मॉल है, कैपिटल नहीं है। नेक्स्ट कमांड होती है कम्युनिकेशन कमांड। जो कम्युनिकेशन कमांड होती हैं ये यूज होती हैं कि मान लीजिए सर्वर पर हैं आप या आपके Linux operating system में मल्टीपल यूजर्स हैं, वो यूजर्स आपस में बहुत कुछ कम्युनिकेट कम्युनिकेट करना चाहते हैं एक दूसरे से, तो उसके लिए फिर कम्युनिकेशन कमांड यूज होती है। तो सबसे पहले कमांड होती है राइट कमांड। राइट कमांड में क्या होता है कि जिस भी आप यूजर से कम्युनिकेट करना चाहते हैं, ये ईमेल की तरह काम करती है। ज़रूरी नहीं है कि जो यूजर्स उस पर प्रेजेंट में वो लॉगिन ही हो, वो लॉगिन ना हो, लॉग आउट भी हो तो भी वो मैसेज उन्हें जब भी वो लॉगिन करेंगे उनके पास मैसेज पहुंच जाएगा, जैसे ईमेल में होता है। तो इसमें क्या रहेगा कि आप राइट लिखेंगे, यूजर का नाम लिखेंगे, टर्मिनल नंबर रखेंगे, उसके बाद वो मैसेज लिख देंगे, एंटर करने के बाद मैसेज चला जाएगा उसके पास में। दूसरा यूजर से वो जैसे लॉगिन करेगा उसे देखेगा, तो उसके बाद यदि वो उसको रिप्लाई करेगा तो रिप्लाई करेगा, अदरवाइज ई ऑफ करके उससे एंड ऑफ द फाइल्स मतलब टर्मिनेट हो जाएगा।
वॉल वॉल नहीं पढ़ेंगे, वॉल के पहले हम ये देखेंगे टॉक कमांड। टॉक कमांड और राइट कमांड सेम है। टॉक में क्या होता है कि जो भी यूजर्स हैं उनके लिए एक इंस्टेंट मैसेजिंग इंटरफेस, मतलब एक जैसे मैसेंजर में इंटरफेस होता है, चाहे व्हाट्सएप हो या कोई भी मैसेंजर हो, उसमें क्या रहता है एक इंटरफेस रहता है यूजर्स, जो भी लॉकडाउन यूजर्स हैं कम्युनिकेट करने के लिए, उसके लिए कोई आपको राइट रिक्वेस्ट नहीं लिखनी पड़ती। उसमें क्या रहता है, सिंपल टॉक रिक्वेस्ट लिखेंगे, टॉक लिखने के बाद यूजर्स का नेम या टर्मिनल्स का नेम्स, या मशीन पे हैं तो डिफरेंट मशीन का नाम। उसके बाद क्या रहेगा कि जो टॉक रिक्वेस्ट जाएगी, जो भी यूजर्स ऑनलाइन रहेगा, ऑफलाइन नहीं, सिर्फ ऑनलाइन के लिए होता है। यदि ऑनलाइन यूजर्स इंटरेस्टेड है आपसे कम्युनिकेट करने में तो क्या करेगा, उस टॉक रिक्वेस्ट को वो रिप्लाई करेगा। अदरवाइज यदि वो इंटरेस्टेड नहीं है, मतलब क्या होता है बाय डिफ़ॉल्ट जैसे कोई भी आपको मैसेज करता है तो वो मैसेज आपके पास आ जाता है, लेकिन आप उस मैसेज में इंटरेस्टेड नहीं है उस पर्सन में, तो आप क्या कर सकते हैं, उस मैसेज पर्सन रिक्वेस्ट को ब्लॉक कर सकते हैं। इसी तरह से इसमें ऑप्शन होता है, इसे M E S G command कहते हैं। M E S G command आपसे क्या कहती है कि जो भी यूजर्स है आप उसे ब्लॉक करना चाहते हैं या नो, तो यस करेंगे तो मतलब आप इंटरेस्टेड हैं, नो करेंगे तो नहीं इंटरेस्टेड हैं, तो आप वो क्या हो जाएगा, वो यूजर्स है वो ब्लॉक हो जाएगा, वो फिर आपको कभी भी वो रिक्वेस्ट टॉक रिक्वेस्ट सेंड नहीं कर पाएगा। तो ये होता है हमारा टॉक एंड कम्युनिकेशन कमांड। इसमें एक कमांड होती है वॉल कमांड। वॉल कमांड क्या करती है कि जो भी कंटेंट है, यूजर्स हैं बहुत सारे, उसमें यदि ग्रुप एडमिन से या नॉर्मल कोई भी यूजर्स है, एक तरह से पोस्ट कह सकते हैं, ये पोस्ट है या वॉल है या टाइम लाइन है फेसबुक का, जिसमें क्या है कि आप एक पोस्ट डालिए और उसको सभी देखेंगे। उसमें कंडीशन होती है कि यदि पोस्ट एडमिन ने डाला है तो कोई भी यूजर्स उसको ब्लॉक नहीं कर सकता, वो पोस्ट उसे देखेगा ही। उसमें फिर ऑप्शन होते हैं कि डैश एन का मतलब होता है कि जो भी पोस्ट है वो बैनर के फॉर्म में नहीं होगी, नॉर्मल होगी। बैनर कमांड होती है यूज Linux में। बैनर कमांड का काम क्या होता है कि जो भी जो भी करेक्टर्स या लाइन्स या सेंटेंस है उसको आप लिखेंगे तो एक बैनर बैनर फॉर्म्स में, मतलब बड़े बड़े करेक्टर में लिख के आ जाएगा अच्छे सजावट के फॉर्म में। तो ये डैश भी डैश एन लिख देंगे तो कोई बैनर नहीं शो होगा। डैश टी का मतलब होता है कि उसमें आप टाइम आउट दे सकते हैं, कितने देर के लिए वो कहाँ जो भी वॉल है वो शो करेगा, उसके बाद वो अपने आप डिजेबल हो जाएगा। डैश बी का मतलब होता है उसका वर्जन देखना है, तो डैश वर्जन वाला ऑप्शन है, हेल्प वाला है या मैनुअल है, ये सारे देखने हैं। ये सब में कमांड में, सभी कमांड में सेम होते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यदि नॉर्मल यूजर्स उस बॉल को शो करना चाहता है या रन करना चाहता है तो उसके लिए उसे स्यूडो लिखना पड़ेगा। स्यूडो लिखेगा, उसके बाद अपना यूज़र नेम लिखेगा, उसके बाद बॉल कमांड चला देगा तो वो कमांड शो हो जाएगी। इसके बाद पढ़ा हमने मेल कमांड। जो मेल कमांड होती हैं स्पेशली मेल के लिए बनाई गई हैं। तो पहला है इसमें जो भी मान लीजिए आपके पास तीन फाइल्स हैं तो इसके लिए एक मर्ज फाइल बनाई गई है। दो फाइल को मर्ज करना हो तो इसके लिए ज्वाइन कमांड होती है। मर्ज में क्या होता है, ये स्पेशली तीन फाइल के लिए बनाई गई है। इसमें क्या रहता है कि फर्स्ट रहेगी हमारी बेस फाइल्स, जिसमें क्या रहेगा बेस वर्जन रहेगा, और दो रहेंगी मॉडिफाइड वर्जन्स। तो जो भी मॉडिफाइड वर्जन्स होते हैं वो कॉन्फ्लिक्टिंग होते हैं, तो वो कॉन्फ्लिक्टिंग क्या होते हैं, वो बेस फाइल को फॉलो करते हैं और तीनों फाइल मर्ज हो जाती हैं।
तो इसमें कुछ ऑप्शन रहते हैं, जैसे कि डैश ए का मतलब होता है कि जो भी चेंज होगा वो एक फाइल साइज चेंज होगा, डैश ई हो कैपिटल ई या डैश स्मॉल क्यू हो, इसका मतलब ये होता है कि जो भी वार्निंग आ रही थी आपको, कोई वार्निंग नहीं होगी और वो मर्जिंग हो जाएगी। कॉन्फ्लिक्टिंग की वार्निंग आती है जब भी आप मर्ज करते हैं, लेकिन जब डैश कैपिटल ई या डैश क्यू लिखेंगे तो कोई वार्निंग नहीं आएगी, विदाउट वार्निंग आपकी फाइल मर्ज हो जाएगी। डैश एल का मतलब होता है कि उसमें लेबल लग जाएगी कि जो भी तीन फाइल्स हैं उनके नेम क्या हैं, इस तरह से इसमें लेबल लगा रहेगा कि ये फाइल ये मर्ज हुई हैं, तो उनका लेबल रहता है। डैश पी का मतलब होता है कि जो भी रिजल्ट होगा हमारा वो स्टैंडर्ड आउटपुट को सेंड, सेंड हो जाता है। Mail command specially mail send करने के लिए, मेल को रिसीव करने के लिए, मेल का डेटा पढ़ने के लिए, मेल में अटैचमेंट करने के लिए, मेल में हेडर ऐड करने के लिए या मेल में टाइम ऐड करने के लिए, बहुत सारा जो भी मेल से रिलेटेड कंडीशन होती हैं, मेल से रिलेटेड जो भी टास्क होते हैं वो सारे इसी में परफॉर्म होते हैं। इसके लिए हमें पैकेज इंस्टॉल करना पड़ता है, जैसे मेल यूटिल्स बोलते हैं, तब ये कमांड रन करती है हमारे सिस्टम में। तो इसके लिए नॉर्मल यदि कोई मैसेज लिखना चाहते हैं आप किसी को तो क्या लिखेंगे, मेल लिखेंगे, उसके बाद उसमें डैश एस लिखेंगे, डैश एस लिखेंगे या कोई भी ऑप्शन लिख सकते हैं, कोई कंपलसरी नहीं है। उसके बाद हेलो मतलब जो भी मैसेज नेम है, उसके बाद उसका एड्रेस और सिंपल सेंड कर देंगे, सेंड हो जाएगा। यदि आप उस मैसेज में कुछ अटैचमेंट मतलब कोई फाइल ऐड करना चाहते हैं, अटैचमेंट जानते हैं जैसे कोई इमेज आपको सेंड करनी है, तो क्या करेंगे उसके लिए लेस देन या एंगुलर क्लोज ब्रैकेट कहते हैं इसे, एंगल क्लोज ब्रैकेट, इसको लिखने के बाद क्या करेंगे आप फाइल का नेम लिखेंगे तो वो फाइल उसमें अटैच हो जाती है और वो मेल सेंड हो जाता है। उसके लिए फिर और भी ऑप्शन आपको जानते हैं, जानना है तो या तो लिखिए आप मेल डैश डैश हेल्प या मैन मेल लिखिए, उसके बाद सारे ऑप्शन आ जाएंगे। तो मोस्टली सभी स्टूडेंट के लिए या एस्पिरेंट के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है ऑप्शन, अदरवाइज़ कमांड एकदम इजी होती है, मतलब कमांड कुछ ज़्यादा नहीं है, लेकिन ऑप्शन देख के ही सबको बुखार आता है। तो इसके लिए क्या तरीका है कि आप ऑप्शन जो हैं आप उनको क्रेम ना करिए, क्या करिए जो भी ऑप्शन आपको फॉरगेट कर रहे हैं तो उस बेटर तरीका है आप सिर्फ मैन उसके बाद कमांड का नाम लिखिए, तो उसके बाद सारे ऑप्शन शो हो जाएंगे, उनको आप एक एक करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो डैश ए का मतलब होता है कि उसमें हेडर अपेंड करना, आपके जो भी मेल है उसमें डैश बी का मतलब होता है बर्बच, बर्बच का मतलब होता है आपको इंडिकेशन मिलेगा कि कौन सी जो भी चेंज हुआ है उसमें या फाइल अटैच की गई या मेल किसको सेंड किया गया, तो आपके पास एक इंडिकेशन आएगा कि ये काम परफॉर्म किया गया है। उसके बाद हम नाइन ऑप्शन पर देखेंगे आईओ रिडायरेक्शन एंड piping. तो piping हम पहले देख चुके हैं, ठीक है, तो piping नहीं देखेंगे, सिर्फ आईओ डायरेक्शन के बारे में, रीडायरेक्शन के बारे में। कभी-कभी ऐसा होता है कि जो भी हम इनपुट ले रहे हैं वो कीबोर्ड से ना लेके किसी दूसरी फाइल से लेना पड़ता है, जैसे ईमेल में अटैचमेंट, ये अभी ईमेल में अटैचमेंट एग्जांपल देखे हैं ये, तो ये सेम ही है वही। तो जब भी हमें कंटेंट क्या होता है कि कीबोर्ड से ना लेके किसी फाइल से लेना पड़ता है, जैसे ईमेल का अटैचमेंट हो गया, तो वहाँ पे हमें इनपुट रीडायरेक्शन की ज़रूरत होती है। तो इसके लिए जो साइन यूज होता है वो लेस देन होता है। और इसी तरह से आउटपुट रिडायरेक्शन जो यूज होता है वो होता है कि जब भी हम आउटपुट है वो मॉनिटर पे ना देके, मतलब किसी टारगेट फाइल पे ना देके किसी दूसरी फाइल पे उसको शो करें तो उसे यूज कहते हैं हम आउटपुट रिडायरेक्शन। ये डबल ब्रैकेट्स से यूज होता है। जैसे कैट कमांड में जब भी कोई फाइल क्रिएट करते हैं तो वो भी एक आउटपुट रिडायरेक्शन का एग्जाम्पल है। इसी तरह से एरर रिडायरेक्शन पढ़ा हमने। एरर रिडायरेक्शन में पढ़े थे सबसे पहले तो उसका फाइल डिस्क्रिप्टर। फाइल डिस्क्रिप्टर क्या होते हैं, जो भी input device, standard input device हो, स्टैंडर्ड आउटपुट डिवाइस हो या एरर डिवाइस हो, सबका एक क्या होता है, फाइल डिस्क्रिप्टर होता है। और Linux में सभी, चाहे तो वो हार्डवेयर हो, चाहे सीपीयू हो, मॉनिटर हो, कीबोर्ड हो, सबको हम फाइल ही मानते हैं। तो इसके एरर का जो भी सिग्नल होता है वो क्या होता है कि सिंपल क्या लिखेंगे हम, कोई भी फाइल जो भी हम चेंज कर रहे हैं उसमें टू लिखेंगे, टू क्योंकि एफ डी जो होता है एरर का वो टू होता है और जीरो होता है हमारा इनपुट का और एफ डी आउटपुट का वन होता है। तो इसके बाद फाइल का नाम लिखेंगे और टू लिखेंगे, उसके बाद ग्रेटर देन साइन, उसके बाद जिस फाइल में हमें एरर सेंड करनी है उसका नाम लिख देंगे, तो जो एरर होती है वो दूसरी फाइल में चली जाएगी। ये रहता है। piping जान चुके हैं तो piping नहीं जानेंगे कि इसमें बस इतना जानेंगे कि जो साइन यूज होता है वो लॉजिकल और ऑपरेटर यूज होता है। Shell scripting या vi editor की बात करें तो vi editor में 1976 में बनाया गया था, ये स्पेशली यूनिक्स के लिए बनाया गया था, तब से पॉपुलर है। Vi के बाद फिर इसका इम्प्रूव्ड वर्जन विम आया है, जैसे वर्चुअल विम या इम्प्रूव्ड vi editor कहते हैं। इसमें क्या होता है कि जो भी शेल स्क्रिप्ट होती हैं उनको लिखने के यूज किया जाता है। तो शेल स्क्रिप्ट क्या होती है? शेल स्क्रिप्ट एक तरह से प्रोग्रामिंग कह सकते हैं या प्रोग्राम कह सकते हैं, या क्योंकि उसमें शेल स्क्रिप्ट में भी सभी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, चाहे तो सी हो, सी प्लस प्लस हो, कोई भी लैंग्वेज हो, जैसे उसमें कीवर्ड होते हैं, वेरिएबल्स होते हैं और फंक्शन होते हैं, स्टेटमेंट होते हैं, कंडीशन होती हैं, वही इसमें भी यूज होती हैं। इसमें क्या रहता है, शेल स्क्रिप्ट का बेनिफिट क्या है कि जो भी कमांड है, कुछ ऐसी कमांड होती हैं जो बार बार रन करनी पड़ती हैं, तो आप उनको बार बार रिपीट ना करके आपका टाइम बचाने के लिए क्या करेंगे, आप जो भी कमांड, मान लीजिए आपको कोई काम करने के लिए दस कमांड रन करनी पड़ती हैं, तो और वो कमांड, वो काम आपको दिन में ट्वेंटी टाइम करना है, तो क्या होगा, आपको ट्वेंटी टाइम वेस्ट होगा। तो हम क्या कर सकते हैं, उस जितनी भी कमांड यूज हो रही हैं बार बार उनको एक, उनकी एक सेल स्क्रिप्ट लिख सकते हैं, और जब भी हमें वो डेटा मतलब रन करना होगा तो हम सिंपल उस फाइल का नाम टाइप करेंगे और वो कमांड हमारी जितनी भी ट्वेंटी कमांड है वो रन कर जाएंगे। तो उससे बेनिफिट ये रहेगा कि हमारा काफ़ी टाइम बच जाएगा और जो भी काम है वो आसानी से हो जाएगा। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जब भी हम कमांड रन कर रहे होते हैं, कभी मिस्टेकली कोई गलती से कमांड गलत हो जाती है तो उससे लॉस हो जाता है काफ़ी ज़्यादा। तो ये रहता है। जैसे मान लीजिए कोई कोई वेबसाइट है किसी की, अब उसे डिटेल जाना है यूजर के बारे में, कौन कौन सी यूजर क्या कर रहे हैं, कोई बग फाइंड करना है, तो इसे बहुत आसानी से फाइंड कर सकते हैं। तो Shell scripting यूज इसलिए यूज की जाती है और vi editor पे इसको बनाया जाता है। vi editor होता है ये दो तरह की मोड प्रोवाइड करता है सेल स्क्रिप्ट लिखने के लिए। एक होता है कमांड लाइन, दूसरा होता है इंसर्ट मोड। तो कमांड मोड में क्या होता है कि नॉर्मल कमांड के जैसे टर्मिनल पे आप कमांड टाइप करते हैं और कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं, लेकिन जो इंसर्ट मोड होता है इसमें क्या रहता है कि आप कोई फाइल अटैच कर सकते हैं। तो इसके लिए जो भी जैसे आप स्विच करते हैं कमांड से इंसर्ट में, तो उसके लिए या तो आप नॉर्मली कीबोर्ड पे आई दबा दीजिए या डैश ए होता है, डैश आई होता है, इससे आप पहुंच जाते हैं। और वापस से आपको इंसर्ट मोड पे, कमांड मोड पे आना है या बाहर जाना है तो उसके लिए जो यूज होता है उसे हम क्यू कहते हैं, या एस्केप करेक्टर आप जैसे क्लिक करेंगे तो क्या हो जाएंगे, आप बाहर आ जाएंगे तुरंत। तो ये थी Linux की summary. Linux बिगनर के लिए इतना ही काफ़ी है।